नमस्कार, मैं आर एस चौहान एक बार फिर आपका स्वागत करता हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल banking locha। दोस्तों, आज मैं फिर से आपके लिए एक सरकारी जॉब की खुशखबरी लेकर आया हूँ। Airport Authority of India, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, इसमें वैकेंसियाँ निकली हैं एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की। जूनियर एग्जीक्यूटिव वैकेंसी है ये सारी की सारी, और टोटल वैकेंसी है 496, चार सौ छियानवे। इसका नोटिफिकेशन 14 अक्टूबर को निकला है और इसकी जो अप्लाई करना है आपने वो ऑनलाइन करना है, इसलिए 14 अक्टूबर को पहले से पहले निकल गया है ताकि आप लोग इसको अच्छी तरह से पढ़ सकें। इसकी स्टार्ट डेट 1 नवंबर 2023 से लेकर के लास्ट डेट इसकी 30 नवंबर 2023 है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है H T T P S colon double slash A A I dot A E R O aero. यह इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। दोबारा से नोट कर लीजिए, H T T P S colon double slash A A I dot A E R O, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। आप इस पर जाएँ और इनका नोटिफिकेशन अच्छी तरह से पढ़ें, सारे नियम व शर्तें पढ़ें, तब इसमें आप ऑनलाइन अप्लाई करें। इसमें जो एज लिमिट इन्होंने रखी है वो 27 से 30 वर्ष की रखी है, यानी 27 से लेकर 30 वर्ष तक के जो कैंडिडेट हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें जो रखा है इन्होंने, ग्रेजुएशन, मिनिमम ग्रेजुएशन रखा है। उसके बाद इन्होंने जो रखा हुआ है डिग्री, कोई भी डिग्री डिप्लोमा हो आपके पास में, IIT, IIM, XLR, TISS और बीई, बीटेक, बीएससी, इंजीनियरिंग की डिग्री, ये अगर क्वालिफिकेशंस आपके पास हैं तो आप इसमें आराम से अपना अप्लाई करें और अपना भविष्य बनाएँ। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत आता है दोस्तों, भारत सरकार की जॉब है। आप इसमें अप्लाई करेंगे तो सरकारी जॉब आपको ये मिल जाएगी। एज लिमिट मैंने आपको बता दिया 27 से 30 बरस है।
एजुकेशन क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता दिया, minimum graduation, BE, BTech, BSc engineering diploma या कोई अदर डिप्लोमा अगर आपके पास है तो इसमें आपको ये काम आएगा। जो डॉक्यूमेंट्स इसमें लगेंगे आपके, वो एप्लीकेशन आप भरेंगे। एप्लीकेशन भरने के बाद आप उसमें आधार कार्ड, अपना वोटर कार्ड या पैन कार्ड है तो पैन कार्ड भी डाल दीजिए। मार्कशीट, स्कूल का सर्टिफिकेट, ये जो कॉलेज दसवीं का और कॉलेज वाला सर्टिफिकेट आप इसमें डालिए और सबमिट कर दीजिए। एक फोटो और सिग्नेचर, ये आपको सभी अपलोड इसमें साथ के साथ करने हैं। इसमें सबसे पहले आपका वॉइस टेस्ट होगा, उसके बाद पीएस टेस्ट होगा, पीए टेस्ट होगा और बैकग्राउंड वेरिफिकेशन भी आपका होगा। उसके बाद आपका मेडिकल भी होगा और इतना सब होने के बाद तब आपका सिलेक्शन इसमें होगा। एप्लीकेशन फीस इसमें जो इन्होंने रखी है एससी, एसटी और फीमेल के लिए, फीमेल और पीडब्ल्यूडी, इसके लिए इन्होंने नील रखी है। अगर कोई अप्रेंटिस है, यानी पहले से इसमें अप्रेंटिस ने कोई अप्लाई किया हुआ था और वो ट्रेनिंग कर, पूरी कर चुका है, तो उसके लिए भी इन्होंने कोई भी फीस नहीं रखी है। ओबीसी और अदर्स के लिए इन्होंने एक हजार रुपये फीस रखी है और वो आपको ऑनलाइन ही पे करना है। तो दोस्तों, इसका जो स्टार्ट डेट है वो 1 नवंबर 2023 से लेकर के 30 नवंबर 2023 तक होगा और लास्ट 11 बजे रात तक इसके इनका ये चलेगा। 11 बजे रात के बाद आपका कोई भी चेंज या कोई भी डॉक्यूमेंट अगर आपका रह गया है तो वो आपका अलाउ नहीं करेंगे। तो दोस्तों, आप इनकी वेबसाइट पर जाएं और वेबसाइट पर जाकर के इनका नोटिफिकेशन अच्छी तरह से पढ़ें। नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद ही आप इसमें अप्लाई करें तो बेटर होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।